नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले से लेकर और महाराष्ट्र के चांदूर बाजार तक बनने वाली नई रेल लाइन के बारे में। तो ये रेल लाइन मध्य प्रदेश के बैतूल से शुरू होकर महाराष्ट्र के चांदूरबाजार तक पंचानवे किलोमीटर की लाइन रहेगी और ये रेल लाइन बैतूल बाजार आठनेर से होते हुए महाराष्ट्र तक जाएगी, जिसका सर्वे किया जा रहा है। और survey report deputy chief engineer construction अजनी को ये रिपोर्ट भेजी जाएगी और इस रिपोर्ट के आधार पर प्रस्ताव बनाकर स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा और स्वीकृति मिलने पर काम शुरू होगा। इस रेल लाइन का जो खर्चा है वो नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए रहने वाला है और इस लाइन में मेंढा छिंदवाड़ा में 9 किलोमीटर लंबा पहाड़ी क्षेत्र बाधा बनेगा, तो यहाँ पर बड़ी-बड़ी सुरंगें चट्टान काट कर बनाई जा सकती है। और इस तरह दो जगहों पर नदियाँ भी आएगी, ताप्ती और मारुढ़ नदी यहाँ पड़ेगी। इन नदियों पर बड़े पुल बनेंगे। यहाँ रेलवे ट्रैक लगभग 950 करोड़ रुपए की लागत से बिछेगा। लगभग 10 करोड़ रुपए तक एक किलोमीटर ट्रैक बिछाने का जो लागत है वो रहेगी। इस तरह 950 करोड़ रुपए है तो इस रेल लाइन में खर्च होने वाला है और ये रेल लाइन पंचानवे किलोमीटर की रहेगी। हालांकि पहाड़ियों वाली जगह पर सुरंग और नदियों वाली जगह पर पुल बनने से इसकी जो लागत है वो बढ़ सकती है। अब जानते हैं कि इस रेल लाइन पर जो बनने वाले रेलवे स्टेशन है वो कौन-कौन से रहेंगे। तो इस रेल लाइन पर टोटल आठ रेलवे स्टेशन बनेंगे। रास्ते में यह लाइन जो बैतूल रेलवे स्टेशन है तो वहाँ से शुरू होगी। इसके बाद में इस लाइन पर आठ रेलवे स्टेशन बनेंगे। बैतूल के बाद में बैतूल बाजार दूसरा स्टेशन रहेगा, बोरपानी तीसरा रहेगा आठनेर, फिर अगला रहेगा मेघनाथ ढाना, उसके बाद में बेलकुंड ढाना, फिर रहेगा ब्राह्मणवाड़ा। लास्ट का जो रेलवे स्टेशन रहेगा वो रहेगा चांदूर बाजार रेलवे स्टेशन। तो इस प्रकार से टोटल आठ रेलवे स्टेशन है, जिसमें से जो दो रेलवे स्टेशन है वो पहले से बने हैं, बैतूल रेलवे स्टेशन और चांदूर बाजार रेलवे स्टेशन। तो इनके बीच में छः रेलवे स्टेशन है वो बनेंगे, जो बैतूल बाजार, बोरपानी, आठनेर, मेघनाथ ढाना, बेलकुंड ढाना, ब्राह्मणवाड़ा और लास्ट का जो चांदूरबाजार रेलवे स्टेशन है तो वो रहेगा। तो बीच में छः रेलवे स्टेशन बनेंगे और दो पहले के बने हैं। तो इस प्रकार से इस रेल लाइन पर टोटल आठ रेलवे स्टेशन रहने वाले हैं। अब जानते हैं कि इस रेल लाइन से बन जाने से क्या-क्या फ़ायदा मिलेगा। तो इस रेल लाइन के बनने से बैतूल से मुंबई की जो दूरी है वो कम हो जाएगी और सीधा रूट मिल जाएगा बैतूल से मुंबई जाने के लिए। तो वर्तमान में बैतूल से मुंबई जाने के लिए itarshi के रास्ते जाना पड़ता है, लेकिन इस रेल लाइन के बिछने के बाद में आठनेर, चांदूर बाजार से होते हुए अमरावती तक लाइन मिलेगी और अमरावती से भुसावल के रास्ते मुंबई जाया जा सकेगा। तो इस प्रकार से जो रेल लाइन है बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाली है और जो बैतूल है वहाँ के जो लोग हैं वो बम्बई जाएंगे तो इस रास्ते से सीधे और कम समय में वो बम्बई पहुँच सकते हैं।